काई हालो गूद्मॉर्णिंग स्टुडेंट तो जैसे कि मैं क्लास 6 को Chapter 2 यह लिखा चुका था मैंने बहुत कुछ बताया था उसद्धन मैं मैंने आपको नौट्स भी लिखाया था यह है आपको की नौट्स जैसे कि आपको PDF के फ्रॉरम में भी मिल चुका हुआ यह चीज और मैंने इसका रिवीजन वीडियो भी कराया था बहुत मैंने हर एक टॉपिक्स को आपको बताया था उस वीडियो में आप लोग देखना अब हम लोग चल रहे हैं जैसा कि मैं बता रहा हूं कि आज मैंने कुछ इंपोर्टेंट कोशन्स के बारे में मैं वीडियो बना रहा हूं ये वाला तो अब हम लोग चल रहे हैं कुछ इंपोर्टेंट कोशन्स को देखते हैं समझेंगे फिर इसका मैं पीडियेफ भी दूँँगा आपको आप लोग कॉपी में नोट कर रहा हैं और हर एक कॉशन्स को इस वीडियो के माध्यम से आप लोगो समझ रहा है तो चलते हैं सबसे पहला कॉशन है मैंने आपको दो तरह का करेंट बताया था क्लोजड सर्किट और ओपन सर्किट तो कब हम किसी भी इलेक्रिक करेंट को बोलेंगे कि वो क्लोजड है तो कब बोलेंगे बताया था यह तो वो जब भी बोलेंगे तब वो बिल्कुल exactly current पास कर रहा होगा था है ठीक है यहीज्ड, the electric current is said to be closed when the current is passed through the circuit and appliances work properly अगर उस circuit में कोई भी appliance connect है और वो appliance अगर properly work कर रहा है अगर वो appliance properly work कर रहा है मतलब वो circuit closed है कि circuit closed रहेगा तभी current पास करेगा अच्छा से और जब current पास करेगा तभी appliance वर्क करेगा properly तो यहाँ पर पहला questions का answer था the electric current is said to be closed when the electric current is passed through the circuit and appliances work properly ठीक है जब appliances properly work करेगा तब हम बोलेंगे कि जो एक electric circuit है मेरा क्या है closed circuit है यानि current उसमें से पुरा पूरी पास कर रहा है second question पे चलते हैं लोग why can electric current not flow in an open circuit electric current open circuit में क्यों नहीं flow करते हैं the electricity cannot flow in an open circuit because in an open circuit there is a part where the wire broken its path देखिए सीजी सी बात मैंने बताया था closed circuit में current पास करेगा open circuit में current पास नहीं करेगा open circuit में current पास क्यों नहीं करेगा उसके बहुत सारे कारणा हो सकते हैं या तो आपका जो wire है connecting wire वो बीच में से कहीं तूटा रहे है या फिर आपका जो switch है वो switch off mode में on नहीं हो यानि circuit को close नहीं कर सकता है वो open है मतलब current का complete circuit से पास नहीं होना current का complete circuit से पास नहीं होना इसी को हम लोग बोलते हैं क्या open circuit और यहीं कारणा है कि open circuit में electric current जो है flow नहीं करता है क्या नहीं करता है open circuit में क्या नहीं करता है current flow नहीं करता है उसके बाद है questions तीसरा why is an electric cell needed in electric circuit एलेक्ट्रिक सर्किट में एलेक्ट्रिक सेल का क्या ज़रूरत है एलेक्ट्रिक सेल का मतलब क्या हो गया बैटरी बैटरी का क्या ज़रूरत है तो एलेक्ट्रिक सर्किट में एलेक्ट्रिक सेल का यह ज़रूरत है क्योंकि एलेक्ट्रिक सेल के अंदर चार्ज कंटेंड होते ह और वो चार्ज वाइर के थरू सरकिट में पहुंसते हैं और सरकिट को complete कराते हैं closed कराते है तो जाहिर सी बात है हम लोग को चार्ज फ्लो करने के लिए चार्ज तो चाहिए न अपने पास कही ना कहीं से तो वो चार्ज हम लोग कहां से मिलता है वो charge हम लोगों मिलता है electric cell के पास से ठीक है और उस cell के पास से जो charge मिलता है वो निकलता है बाहर और एक से दूसरे directions में क्या करता है flow करता है जिसके कारण से appliances क्या करते है work करते है clear what is the function of the switch in an electric circuit switch का function क्या है channel का circuit में switch का function हम सब दानते हैं हम लोग घर में भी हम लोग के board होगा busy board उसमें switches लगे होगे तो switch को अगर हम लोग on करते हैं circuit चालो हो जाता है electric current misleading होना पास होना चुरू हो जाता है और हम लोग switch का off तो electric current पास नहीं होता है तो जाएज़ी बात है switch का function तो हम लोगों बहुत clearly पता हैं इस switch का functions क्या होता हमारा circuit on करता है तो current pass करेगा easy तरीके से और अगर circuit off कर देंगे तो current हम लोग का easy तरीके से pass नहीं करेगा तो यह भी I hope सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा आपको एक figure दिखा देता हूँ open और close switch का तो यह है आपका open switch और यह है आपका close switch open switch में क्या करेगा current पास नहीं करेगा क्योंकि यह switch इससे connected नहीं है close switch में दखिए यह switch इससे connected है मतलब current यहां तगाएगा फिर इसमें जाके यह pass करके फिर एक transformation बनाएगा मतलब current क्या करेगा easily way में easy तरीके से उससे क्या कर जाएगा पास कर जाएगा ठीक है तो मैंने अभी तक आपको चार questions बताएं अब हम चलते हैं पांच में questions पर how are chargeable cells different from dry cells बहुत easy chargeable cells dry cells से different है कैसे chargeable cells को हम लोग use करके दोआरा charge कर सकते हैं जैसे inverter का battery inverter में भी battery होता बैटरी है तो cell तो उस cell अधिकर में छार्ज कर सकते हैं से लिए ऩरई कि यजिकर चार्जबल है बप कुछ एस具 ost lette यहां जिनका में लोग दोबारा से ग्राइस है अब बागी के questions हम लोग जो question number six है वो हम लोग चलेंगे next videos में देखेंगे और उस videos में और भी बहुत सारा कुछ देखेंगे हम लोग video के contents के according thank you